सो ग्रेड स्टेटस के लिए मैं करता ये हूँ कि यहाँ पे हम उसकी एक शीट बना लेते हैं, Table बना लेते हैं, यहाँ पे दो कॉलम्स कर लेते हैं, इसका कर लेते हैं जी टोटल या ऑब्टेन मार्क्स कर लेते हैं, टोटल मार्क्स, ऑब्टेन्ड मार्क्स, यहाँ पे उसकी कर देते हैं एवरेज। मुझे यहाँ पे एक कॉलम और चाहिए था, राइट क्लिक किया, इंसर्ट पे गए तो लेफ़्ट पे, ये लेफ़्ट पे आया, राइट पे करेंगे तो राइट पे आ जाएगा। सो मुझे राइट पे चाहिए था, सो राइट पे मैंने किया, यहाँ पे उसका आ गया स्टेटस। ठीक है जी। अब मैं इस पूरी Table के ऊपर फॉर्मेटिंग अप्लाई करना चाह रहा हूँ, यहाँ से क्लिक किया, यहाँ से 15 साइज़ कर दिया, bold और underline नहीं किए, सेंटर Alignment, यहाँ से भी सेंटर Alignment. ठीक है जी, ये आ गया। अब यहाँ पे आप कर लें जी प्रिंसिपल सिग्नेचर। अब प्रिंसिपल सिग्नेचर यहाँ पे आ गए, मैं इसको राइट पे कर देता हूँ कंट्रोल are की मदद से, इसको मैंने 15 कर दिया। वैसे इतने बड़े साइज़ का होता नहीं है, आप देखें वो आपकी अपनी गुडविल है, आपने रिजल्ट कार्ड को किस तरह से डेवलप करना है। इसका बॉर्डर सेट करना है तो चले जाएं इसके अपना होम पे और सॉरी पेज लेआउट पे आ जाएं, तो यहाँ से आप इसका बॉर्डर भी सेट कर सकते हैं। सॉरी, ये अब देखें ना, इसको इस तरह अब आप चीज़ें इसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप जाएं बॉर्डर एंड शेडिंग पे, तो पेज बॉर्डर पे आ जाएं, यहाँ से पेज का बॉर्डर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ जी, यहाँ से ये वाला सेलेक्ट कर लिया मैंने, तो देखिए रिजल्ट कार्ड आपका शीट तैयार हो गई। अब इसको मैं कंट्रोल ए प्रेस करके मैंने ऑल्ट सेलेक्ट किया, मैं साइज़ इसका ए फोर रखा हुआ मैंने, तो अगर आपने लेटर हेड पे निकालना है तो आप यहाँ से इसको लेटर कर लें, लेटर किया तो वो ज़ाहिर सी बात है उसकी एडजस्टमेंट उस हिसाब से होनी है, तो आप ए फोर ही इसको फ़िलहाल अभी रखते हैं। ओके जी, अब ये मेरा Table सारी तैयार हो गई। Table के साइज़ वगैरह को सेट करना है और यहाँ से आपने इसकी डिटेल मार्कशीट का साइज़ सेट करना है, तो आप इसको 20 कर दें। इसी तरह ये bold करने हैं सारे और ये भी bold करने हैं। ओके, सो ये उसकी Table अब काफ़ी लार्ज साइज़ में थी, शॉर्ट करनी है। ओके, आप चाहते हैं कि यहाँ पे उसकी Table ना शो हो, Table के ये जो बॉर्डर वगैरह ये ना शो हो, तो उसके लिए मैं ये सेंटर में कर रहा हूँ। इसको मैं यहाँ से राइट क्लिक करके मैं नो बॉर्डर कर देता हूँ, ये बॉर्डर शो नहीं होंगे। ठीक है, वो आपकी चॉइस है। अब ले जी जनाब, हमारा यहाँ पे अब काम सारा तैयार है। अब यहाँ पे सब्जेक्ट चूँकि सबके सेम होंगे, कंप्यूटर, उर्दू, इंग्लिश और मैथमेटिक्स।
सो इसको भी मैं bold कर लेता हूँ। अब इनके मार्क्स की एंट्री करनी है। मार्क्स की एंट्री के लिए आप जाएंगे मेलिंग पे, select recipients, use existing file, desktop पे बुक वन के नाम से फाइल रखी, ओपन किया, शीट टू नहीं चाहिए, रिजल्ट चाहिए, रिजल्ट वाली शीट, ओके। सो यहाँ पे अब आ जाएं, स्टूडेंट का नेम, अब यहाँ पे चूँकि उसका सेटलमेंट उसके मुताबिक एडजस्टमेंट अभी नहीं की हुई हमने, सो ये पच्चीस ही अभी भी आ रहा है। सो इसको मैं फिफ्टीन कर देता हूँ और मैं इसको लेफ़्ट लाइन रखा हुआ है, इधर से मैं सेंटर कर देता हूँ, यहाँ लेफ़्ट सेंटर कर देते हैं। इसी तरह इसका जो साइज़ है वो पंद्रह ही आ रहा है, ओके, यहाँ पे भी पंद्रह ही है सबका। तो फॉर्मेटिंग आप अपने मुताबिक सेट कर लें। सो मेलिंग पे आए, लिस्ट हमने ऐड कर दी हुई है, एड्रेस फील्ड में आए तो देखिए हमारी सारी फील्ड आ गई। सबसे पहले स्टूडेंट का नेम है तो ये स्टूडेंट का नाम सेट किया, उसकी क्लास सेट की, उसका स्टेटस, यहाँ से स्टेटस उठा लिया, पास है या फेल है वो पहले दिखा दिया। अब कंप्यूटर के मार्क्स, कंप्यूटर के मार्क्स आ गए, उर्दू में उर्दू के मार्क्स आ गए, इंग्लिश में इंग्लिश के मार्क्स आ गए, मैथ्स में उसके मैथमेटिक्स के मार्क्स ये आ गए। अब उसके टोटल ऑब्टेन मार्क्स, अब ऑब्टेन मार्क्स वाला कॉलम सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे टोटल मार्क्स कितने हैं जी, टोटल मार्क्स ये आ गए, ऑब्टेन मार्क्स इसके आगे जी ये आ गए, एवरेज इसकी आ गई जी ये आ गई। यहाँ से स्टेटस में जाएं तो इसका स्टेटस आ गया। अब ये सारी फील्ड्स आपने जहाँ जहाँ पुट करनी थी कर दिया। अब डुप्लीकेट भी कर सकते हैं, तो रूल वगैरह भी मैंने कोई सेट नहीं किए। सो मैं व्यू करता हूँ रिकॉर्ड। अब देखें यहाँ पे bold हो रहे हैं, underline हो रहे हैं। सो ये मैं सिलेक्ट करता हूँ, मैं इसको bold रहने देता हूँ लेकिन underline नहीं करता। सो मेलिंग पे वापस आएँ, अब आप, अ, यहाँ से ये कर लें, आप रोल नंबर भी ऐड कर सकते थे, रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह। एक प्रॉब्लम यहाँ पे आई, प्रॉब्लम ये आई कि आपके पास यहाँ पे, अ, आपने उधर टू डिजिट सेट किए थे लेकिन यहाँ पे टू डिजिट नहीं आए। अब वो टू डिजिट कैसे सेट करने हैं हम उसकी भी बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले देखें कि ये सारे रिकॉर्ड वन बाय वन ट्वेंटी के ट्वेंटी रिकॉर्ड्स यहाँ पे मौजूद आपके सामने हैं। अब यहाँ पे जो पॉइंट वाला मसला है ये इंशाल्लाह अभी हल हो जाएगा थोड़ी देर में, लेकिन मैं चाहता हूँ कि पहले आप बाकी चीज़ों को ऑब्जर्व कर लें। अब बाकी चीज़ों में देखें सारी चीज़ें यहाँ पे पुट हो चुकी हैं, आप यहाँ पे पास फेल का स्टेटस भी आ गया। अब इसी तरह अब आपने इसको सेट करना है, आप प्रीव्यू अनचेक कर दें। ओके, इसके लिए अब आपने करना ये है कि आप अपनी यहाँ से प्रीव्यू आप डिसेबल करके आप किसी भी फील्ड पे आपने जिस जिसका सेट करना है, जैसे ये तमाम है तो इन पर राइट क्लिक करें, ठीक है। इसमें आपके पास जो है वो डिफरेंट प्रॉपर्टीज़, अब ये चूँकि Table की प्रॉपर्टीज़ आ रही है, मैं एक पे आपको कर देता हूँ, तो टॉगल फील्ड कोड, आपने लिखना है टोगल्ड फील्ड कोड, ये सिलेक्ट करना है। या इसके लिए कमांड होती है alt F nine. Alt F nine press करेंगे तो वो हर जगह पे जहाँ जहाँ आपने मर्ज फील्ड लगाई होगी वो हर जगह पे शो कर देगा। आल्ट एफ नाइन, इन दोनों को आप इकट्ठा प्रेस करेंगे या आल्ट प्रेस करके रखें और एफ नाइन प्रेस कर दें, और इसी तरह ही आल्ट एफ नाइन से ये दोबारा वापस आएगा। सो आल्ट एफ नाइन। अब यहाँ पे मुझे कंप्यूटर है, अब कंप्यूटर के सब्जेक्ट के बाद आपने क्या करना है कि जी एक हैश ये लाइन यूज़ करनी है, ठीक है। उसके बाद आपने हैश का सिंबल लगाना है, उसके बाद आप स्पेस देके डबल कोट्स में पॉइंट सेट कर दें ज़ीरो पॉइंट डबल ज़ीरो कि अशारिया के बाद मुझे इतने एलिमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, ठीक है जी। आल्ट एफ नाइन प्रेस करें और यहाँ से प्रीव्यू करें, देखें अशारिया के बाद दो डिजिट आए। आप यहाँ पे इशारिया के बाद डिजिट नहीं दिखाना चाहते तो आप दोबारा वापस जाएं, राइट क्लिक करें, टोगल फील्ड पे जाएं, आप अशारिया के बाद कुछ नहीं दिखाना चाहते, सिर्फ एक एलिमेंट रखें, ठीक है, अशारिया के बाद खाली छोड़ दें, ठीक है। आल्ट एफ नाइन, ठीक है, आल्ट एफ नाइन, ठीक है। और यहाँ पे ये देखें सेवेंटी एट पॉइंट, बात समझ आ गई। अब इसी तरह मैं दोबारा आल्ट एफ नाइन प्रेस करके यहाँ पे मैं पॉइंट भी ख़त्म कर देता हूँ तो वो पॉइंट भी नहीं रहेगा। सो आल्ट एफ नाइन दोबारा किया, देखें सेवेंटी एट पॉइंट। तो इसका तरीकाकार ये होता है कि आप वहाँ पे इंटीजर ही सेट कर दें। सो उसके लिए देखें मैं यहाँ पे अब तमाम को कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पे इसको पेस्ट एज ए वैल्यूज़ कर देता हूँ। अब ये पॉइंट्स नहीं रहे, अब ये पॉइंट्स हैं ना सारे यहाँ पे शो हो रहे हैं। सो मैं यहाँ से इनको सेलेक्ट करता हूँ। वो एक्सेल की training में जाके आप सीख लेंगे कि ये काम कैसे होना है। बहरहाल मैं यहाँ पे इसको अशारिया के बाद ज़ीरो कर देता हूँ। सो अब ये कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जिसमें वो शो करेगा, ठीक हो गया। अब यहाँ पे आपने इसको सेट किया। अब मैं तमाम आल्ट एफ नाइन प्रेस करता हूँ और अशारिया के बाद मैं दो डिजिट ले लेता हूँ। सो ये वाला कोड मैं कॉपी करता हूँ, यही उर्दू के साथ मैं ब्रैकेट के अंदर ही, याद रखिएगा ये मिस्टेक नहीं करनी, ब्रैकेट से बाहर नहीं करना। सो ब्रैकेट के अंदर ही। सो यहाँ पे मैं इसके बाद स्पेस दे के ये कर दिया। इसी तरह यहाँ पे आ गया जी, यहाँ पे भी आ गया, एवरेज भी आ गई और स्टेटस के साथ ज़रूरत नहीं है और बाकी जगहों पे भी ज़रूरत नहीं है। ओके, सो दोबारा आल्ट एफ नाइन प्रेस कर दें तो देखें अब अशारिया के बाद सिर्फ दो डिजिट ले रहे हैं, अशारिया के बाद सिर्फ दो डिजिट ले रहे हैं। अब यहाँ पे आपने उसको नहीं शो करवाना, आप उसको ना शो करवाएं, आप यहाँ से इसको डिसेबल कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे जी, टॉगल फील्ड कोड पे जाएं, यहाँ पे आप इसको ये कर दें जी और दोबारा टॉगल फील्ड पे आएँ। सो टॉगल फील्ड यहाँ पे आप इसको अनचेक कर दें।
सो आप यहाँ पे इसका तरीकाकार होता है कि आप इसको मेंशन ही ना करें। सो उसमें ये आएगा, चूँकि आपने सेटिंग की हुई है उसकी, तो वो उसके मुताबिक अब वो दो पॉइंट्स लेगा, क्योंकि आपने उसके मुताबिक सेट किया है सबको। ठीक है जी। सो इसको दोबारा मैं टॉगल फील्ड कर देता हूँ, तो देखें इशारिया के बाद दो डिजिट। तो इस तरह से आपने देखें पूरा अपना रिजल्ट कार्ड डेवलप किया। रिजल्ट कार्ड डेवलप करने के साथ साथ आपने पूरी ट्रेनिंग भी देख ली कि किस चीज़ें किस तरह डील होती हैं। तो यहाँ पे आपके पास पूरा एक रिजल्ट कार्ड तैयार है। अब आपके जितने स्टूडेंट हैं आप उसके अंदर ऐड करते हैं। अब ट्वेंटी तक फील्ड थी तो आप ट्वेंटी तक उसके अंदर ऐड हो गई। आपने लिस्ट को बंद किया, दोबारा उसके अंदर एडिटिंग की, बीस और ऐड कर दिए, तो ये दोबारा जब खोलेंगे तो वो अपडेट मांगेगा। जैसे देखिए मैं इसको बंद करता हूँ, ओके। सो यहाँ पे उसने वो मेरे से डिमांड किया इसको सेव करना है जी, मैं कहता हूँ डेस्कटॉप पे सेव कर लें जी। ठीक है जी, ये बंद हो गई। अब यहाँ पे मैं ये बीस रिकॉर्ड मैं और यहाँ पे कॉपी कर देता हूँ। कॉपी किया जी, यहाँ से मैंने सॉरी कमांड गलत प्रेस कर दी मैंने। सो ये बीस रिकॉर्ड और ऐड किए और ये चालीस रिकॉर्ड हो चुके हैं। मैंने सेव किया। अब मैं वापस जाता हूँ वर्ड पे, यहाँ से मैं अपनी फ़ाइल वो ओपन करता हूँ एक्स वाई यूनिवर्सिटी वाली। अब देखें उसने मुझे एरर दिया, वो कहता है कि opening the document will run the following SQL command, कि कुछ डाटा इसके अंदर अपडेट हुआ, आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, येस, तो वो अपडेट हो गया। अब आप मेलिंग पे जाएं, देखें इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, टोटल चालीस रिकॉर्ड आ गए। अब आप एडिट इंडिविजुअल ऑल रिकॉर्ड पे जाते हैं तो ये चालीस के चालीस डिफरेंट रिकॉर्ड बन गए। तो इस तरह आप mail merge के अंदर रहते हुए आप अपनी मल्टीपल जो है वो कॉपीज क्रिएट कर सकते हैं for the same data, for the same context. Letter एक है, डाटा डिफरेंट है। अब देखिए इस तरह आप पूरा कंप्लीट रिजल्ट कार्ड अपना डेवलप कर सकते हैं।